नौ राउंड की फायरिंग, हाई कोर्ट से तीन किलोमीटर की दूरी पर अतीक अशरफ की हत्या, उत्तर प्रदेश पुलिस पर क्यों उठ रहे सवाल। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। माफिया अतीक और उसके भाई अशरफ अहमद की हत्या के बाद उत्तर प्रदेश पुलिस और कानून व्यवस्था पर सवाल उठने लगे हैं। हत्या को लेकर उत्तर प्रदेश पुलिस की नीयत पर अतीक पहले ही सवाल उठा चुका था। अतीक की पत्नी शाइस्ता ने सुरक्षा को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अर्जी भी दाखिल की थी, जिस पर सर्वोच्च अदालत ने हाईकोर्ट जाने के लिए कहा था। सुप्रीम कोर्ट की इस टिप्पणी के 18 दिन बाद अतीक और उसके भाई की हत्या इलाहाबाद हाई कोर्ट से तीन किलोमीटर की दूरी पर हो गई है। अतीक और अशरफ पुलिस की कस्टडी में हमलावरों ने गोली मारी है। दोनों भाई को एक ही हथकड़ी में बांधकर उत्तर प्रदेश पुलिस मेडिकल चेकअप के लिए ले जा रही थी। अतीक और अशरफ से पूछताछ के बाद उत्तर प्रदेश पुलिस दोनों को लेकर कॉनविन हॉस्पिटल में मेडिकल चेकअप कराने पहुंची थी। हॉस्पिटल से इलाहाबाद हाईकोर्ट की दूरी करीब तीन किलोमीटर है, जबकि घटना स्थल से प्रयागराज एसएसपी का आवास मात्र छह किलोमीटर है। हॉस्पिटल के बाहर पत्रकारों ने अतीक से सवाल पूछा, जिसका अतीक जवाब दे रहा था। इसी दौरान हमलावरों ने उस पर फायरिंग कर दी। हमलावरों को पुलिस पकड़ने की कोशिश की, लेकिन तब तक नौ राउंड की फायरिंग हो चुकी थी। अतीक और अशरफ की हत्या के बाद प्रयागराज में हाई अलर्ट जारी किया गया है। प्रयागराज में धारा 144 भी लागू कर दी गई है। सपा, बीएसपी और कांग्रेस दफ्तर के बाहर भारी सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है। अतीक अहमद पर सौ से अधिक केस और अशरफ पर बावन आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। ऐसे में पुलिस दोनों को एक ही हथकड़ी में बांधकर रखी थी। हत्या के वीडियो में साफ देखा जा रहा है कि पहले अतीक को गोली मारी जाती है, जिसके बाद अशरफ भी जमीन पर गिरता है। इसके बाद हमलावर दोनों को गोलियों से भून देते हैं। अतीक अपनी सुरक्षा को लेकर बार-बार चिंता जाहिर कर रहा था, इसके बावजूद सावधानी नहीं बरती गई। अतीक पुलिसकर्मियों के बीच रुककर मीडिया से बात कर रहा था। आमतौर पर अंडर ट्रायल कैदियों को पुलिस मीडिया से बात नहीं करने देती है। त्वरित एक्शन लेते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने सत्रह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया है। अट्ठाईस मार्च को सुप्रीम कोर्ट में अतीक अहमद की सुरक्षा पर सुनवाई हुई थी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि यह इलाहाबाद हाई कोर्ट का मामला है, इसीलिए वहां पर जाइए। इसी बीच अतीक की पत्नी के खिलाफ वारंट निकल गया और वे फरार हो गई। अतीक की पत्नी के फरार होने से हाई कोर्ट में यह मसला नहीं जा पाया। अतीक उमेश पाल अपहरण केस में सजायाफ्ता थे। उन पर अभी साठ केस में ट्रायल चल रहा था। इनमें हत्या, हत्या के प्रयास और रंगदारी से जुड़ा केस था। उत्तर प्रदेश में पुलिस कस्टडी में दो हज़ार सत्रह से लेकर दो हज़ार बाईस तक इकतालीस लोगों की मौत हो चुकी है। लोकसभा में गृह मंत्रालय की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक दो हज़ार सत्रह में दस, दो हज़ार अठारह में बारह, दो हज़ार उन्नीस में तीन, दो हज़ार बीस में आठ और दो हज़ार इक्कीस में आठ लोगों की पुलिस कस्टडी में मौत हुई है। उत्तर प्रदेश में पुलिस कस्टडी में मौत को लेकर सवाल उठ चुका है और कई बार सपा योगी सरकार को घेर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ के एक आदेश में कहा था कि पुलिस कस्टडी में हत्या जघन्य अपराध है। उत्तर प्रदेश सरकार ने गृह सचिव और डीजीपी को तुरंत प्रयागराज जाने के लिए कहा है। हालत पर सरकार के टॉप अधिकारी नजर बनाए हुए हैं। प्रयागराज की सभी सीमाएं सील कर दी गई हैं। जिले में इंटरनेट बंद कर दिया गया है। धारा 144 लागू करते हुए पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई है। उत्तर प्रदेश पुलिस ने राज्य के सभी थाना प्रभारियों को तुरंत इलाके में जाने को कहा गया है। उत्तर प्रदेश में पुलिस वालों की छुट्टियां रद्द की गई हैं। जो छुट्टी पर हैं उन्हें वापस बुलाया गया है। Bureau report, Trigger Newz.